Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Rajasthan GK के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है, लालदासी एवं चरणदासी संत संप्रदायों का साहित्य किस भाषा में रचा गया है? लालदासी और चरणदासी ये दोनों मेवात क्षेत्र के संत हैं। चरणदासी संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो एक तो दिल्ली में है और दूसरी डेहरा अलवर में है, डेहरा अलवर में, ठीक है। दो पीठें हैं चरणदासी संप्रदाय की। चरणदासी संप्रदाय की प्रमुख शिष्या भी हैं एक सहजोबाई, ये बहुत फेमस हैं, इन्होंने ग्रंथ भी लिखा है सहजोबाई ने। तो जो लालदासी और चरणदासी संत संप्रदाय है इसका साहित्य मेवाती भाषा में लिखा हुआ है। सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें एक बार। जोधपुर का हमीर रासो महाकाव्य, शंकर राव का भीम विलास काव्य, अली बख्शी ख्याल आदि की रचना किस बोली में की गई है? तो अहीरवाटी बोली में की गई है। जो अली बख्शी ख्याल है वो अलवर का प्रसिद्ध है। अलवर में भी आपने जगह सुनी होगी, बहरोड़ और कोटपुतली नामक दो तहसीलें हैं, बहरोड़ कोटपुतली। यहाँ पर अहीरवाटी बोली भी है एक, तो अहीरवाटी बोली यहाँ पर बोली जाती है। वैसे इसको राठ क्षेत्र बोलते हैं, राठ क्षेत्र, और अहीरवाटी यहाँ पर बोली बोली जाती है। तो जोधपुर का जो हमीर, जोधराज का जो हमीर रासो है, ये क्वेश्चन भी मतलब अलग से पूछा जाता है कि हमीर रासो किसके द्वारा लिखित ग्रंथ है। तो जोधराज का हमीर रासो, शंकर राव का भीम विलास काव्य, अली बख्शी ख्याल, ये सब अहीरवाटी बोली में लिखे गए हैं। थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। निम्न में से कौन सी बोली मेवाड़ी, ढूंढाड़ी और हाड़ौती इन तीनों का मिश्रण है? तो वो है खैराड़ी बोली। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी बार पूछा गया है, ठीक है। खैराड़ी बोली मेवाड़ी, ढूंढाड़ी और हाड़ौती का मिश्रण है। हाड़ौती बोली राजस्थान के किस क्षेत्र में प्राय नहीं बोली जाती है? हाड़ौती बोली हाड़ौती क्षेत्र में बोली जाएगी, ठीक है। हाड़ौती क्षेत्र में चार जिले आते हैं, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़। झालावाड़ इनमें है नहीं ऑप्शन में, तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, जहां पर हाड़ौती बोली नहीं बोली जाती है। इजी क्वेश्चन था।
अगला है, राजस्थानी ललित निबंध विद्या के शुभारंभ का श्रेय प्रसिद्ध इतिहासकार को प्राप्त है। कौन है वो इतिहासकार? तो वो इतिहासकार हैं जहूर खां मेहर। राजस्थानी ललित निबंध विद्या के शुभारंभ का श्रेय जहूर खां मेहर को है। राजस्थानी संस्कृति राजचित्राम, अर्जुन अली आंख, साको खींची मुकंद दासरो आदि इनकी प्रसिद्ध कृतियाँ हैं। जहूर खां मेहर की प्रसिद्ध कृतियाँ हैं संस्कृति राजचित्राम, अर्जुन अली आंख, साको खींची मुकंद दासरो। इन्हें निबंध विद्या के शुभारंभ का श्रेय दिया जाता है। उदयपुर में जन्मे महाराज चतुर सिंह जी ने निम्न में से किस कृति की रचना करी थी? चतुर प्रकाश, समान बत्तीसी, दुर्गा सप्तशती वार्ता। ये तीनों ही किसकी कृतियाँ हैं? चतुर सिंह जी की कृतियाँ हैं। और चतुर सिंह जी उदयपुर में जन्मे महाराज थे। इन्होंने चतुर प्रकाश, समान बत्तीसी, दुर्गा सप्तशती वार्ता इनकी रचना करी थी। राजस्थानी भाषा में रचित रामायण के रचयिता कौन है? Sant Hanwant Kinkar. Third option correct है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थानी भाषा में जो रामायण रचित है उसके रचयिता है संत हनुमंत किंकर। निम्न में से कौन सी कृति प्रसिद्ध राजस्थानी साहित्यकार शिवचंद्र भरतिया द्वारा लिखित है? तो इनमें से उपरोक्त सभी करेक्ट हो जाएगा। कनक सुंदर, केसर विलास, विश्रांत प्रवास, ये शिवचंद्र भरतिया के द्वारा लिखी हुई है। राजस्थान में प्रथम कहानी की बात की जाए तो वो विश्रांत प्रवास थी। प्रथम उपन्यास की बात की जाए तो कनक सुंदर, और प्रथम नाटक केसर विलास। प्रथम कहानी विश्रांत प्रवास, प्रथम उपन्यास कनक सुंदर और प्रथम नाटक केसर विलास और इनके रचयिता शिवचंद्र भरतिया। इंपॉर्टेंट है, रट लो, याद कर लो। शिवचंद्र भरतिया, केसर नाटक, विश्रांत प्रवास और कनक सुंदर। विश्रांत प्रवास, कनक सुंदर और केसर विलास। जोधपुर के राजा मानसिंह के काव्य गुरु कौन थे? बांकीदास जोधपुर के राजा मानसिंह के काव्य गुरु थे। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। ब्रजभाषा व पूर्वी राजस्थानी का साहित्यिक रूप कहा जाता है पिंगल साहित्य। थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। जो ब्रजभाषा और पूर्वी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है वो पिंगल साहित्य कहलाता है। Third option correct.
निम्न में से कौन सा ग्रंथ डिंगल साहित्य शैली में लिखा गया है? इसका करेक्ट आंसर है संगत रासो। संगत रासो ये डिंगल साहित्य शैली में लिखा गया ग्रंथ है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। चारण शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो चारण शैली को डिंगल नाम से जाना जाता है। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। चारण कवियों ने ही डिंगल शैली के अधिकांश साहित्य की रचना करी और डिंगल शैली को ही चारण शैली कहा जाता है। सुरजी अर्जन गाम की संधि कब की गई थी? यह संधि जनरल लेक ने की थी दौलत राव सिंधिया से। 30 दिसंबर 1803 को यह संधि हुई थी। लासबाड़ी के युद्ध में सिंधिया के अंग्रेजों से पराजित होने के बाद यह संधि की गई थी। इंपॉर्टेंट संधि है सुरजी अर्जन गाम की संधि। 30 दिसंबर 1803 को हुई थी ये। जनरल लेक ने की थी दौलत राव सिंधिया के साथ। लासवाड़ी के युद्ध में जब सिंधिया अंग्रेजों से पराजित हो गए तो ये संधि की गई। राजस्थान में हेस्टिंग्स की अधीनस्थ पार्थक्य की नीति के तहत सर्वप्रथम किस रियासत के साथ संधि की गई? तो वो करौली रियासत थी। यह क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। हेस्टिंग्स की अधीनस्थ पार्थक्य की नीति के साथ करौली के साथ सबसे पहले संधि की गई। 9 नवंबर 1817 को यह संधि हुई थी, अधीनस्थ पार्थक्य की नीति। इसके तहत शर्तें क्या क्या थी? अंग्रेज राज्य की बाह्य आक्रमण से सुरक्षा करेंगे, प्रत्येक राज्य में एक अंग्रेज पॉलिटिकल एजेंट रखा जाएगा, राजपूत राजाओं का वंशानुगत राज्याधिकार बना रहेगा, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अधीनस्थ पार्थक्य की नीति के तहत अंतिम संधि सिरोही के साथ 1823 में की गई थी। यह क्वेश्चन भी पूछा गया है कि सबसे अंत में संधि करने वाला राज्य कौन था? तो वो सिरोही था। 11 सितंबर 1823 को अंतिम संधि की गई सिरोही के साथ, और सिरोही के शासक कौन थे? महाराजा शिव सिंह करेक्ट आंसर होगा। अधीनस्थ पार्थक्य की नीति के तहत सबसे लास्ट में 1823 में सिरोही के साथ संधि होती है और सिरोही के राजा शिव सिंह होते हैं। आसोपा बिशनराम व ब्यास अभयराम ने किस रियासत की ओर से कंपनी सरकार के साथ 1818 में संधि की थी? तो आसोपा, इस नाम से आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये जोधपुर मारवाड़ से संबंधित है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। आसोपा बिशनराम और ब्यास अभयराम ने जोधपुर की ओर से अंग्रेजों के साथ 1818 में संधि की थी।
एशिया में अपनी व्यापारिक आकांक्षाओं की पूर्ति हेतु अंग्रेजों ने किस देश को अपनी गतिविधियों का केंद्र बनाया? तो वो भारत था। सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक भारत में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम कहाँ अपनी बस्तियाँ स्थापित करी थीं? तो मद्रास में सबसे पहले और इसके बाद कलकत्ता में। मद्रास और कलकत्ता करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ए और बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1817-18 की संधि के दौरान निम्न रियासतों एवं उनके शासकों को सुमेलित हमको करना है। तो कोटा, कोटा के जो शासक थे वो महाराव उम्मेद सिंह थे, जोधपुर के महाराजा मान सिंह थे, मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह थे और प्रतापगढ़ के महाराजा सामंत सिंह थे। सत्रह, अठारह सौ सत्रह और अठारह की संधि के दौरान कोटा के महाराव उम्मेद सिंह राव लगाते थे हाड़ौती के राजा, जोधपुर के महाराजा मान सिंह, मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह, प्रतापगढ़ के महाराजा सामंत सिंह थे। पातारसा घाट का संबंध 1818 की संधियों के दौरान किस राजपूत रियासत से है? पातारसा घाट, इसका संबंध बीकानेर से है। बीकानेर नरेश महाराजा सूरत सिंह की ओर से ओझा काशीनाथ और गवर्नर जनरल की ओर से सर चार्ल्स मेटकॉफ के मध्य 9 मार्च 1818 को संधि होती है और ये पातारसा घाट संधि कहलाती है क्योंकि ये पातारसा घाट पर की गई थी 21 मार्च 1818 को। राजपूताना एजेंसी की स्थापना, राजपूताना एजेंसी की स्थापना 1818 में कहाँ पर की गई? दिल्ली में की गई। दिल्ली में राजपूताना एजेंसी की स्थापना 1818 में दिल्ली में की गई। उदयपुर में प्रजामंडल आंदोलन की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो उदयपुर, उदयपुर यानी मेवाड़, और मेवाड़ प्रजामंडल में प्रमुख नाम किसका आता है? माणिक्यलाल वर्मा का। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई और उसके पहले अध्यक्ष कौन थे? तो पहले अध्यक्ष थे बलवंत सिंह मेहता और स्थापना होती है अप्रैल 1938 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रजामंडल की दृष्टि से। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना माणिक्यलाल वर्मा ने की, अप्रैल 1938 में की। बलवंत सिंह मेहता पहले अध्यक्ष थे। उदयपुर सरकार द्वारा मेवाड़ प्रजामंडल को कब गैरकानूनी घोषित किया गया? तो 24 सितंबर, 24 सितंबर 1938, 24 सितंबर 1938 को मेवाड़ प्रजामंडल को गैरकानूनी घोषित किया गया उदयपुर सरकार के द्वारा।
मेवाड़ में प्रजामंडल के संस्थापक एवं प्रमुख कार्यकर्ता श्री माणिक्यलाल वर्मा को उन्नीस सौ उनतालीस में गिरफ्तार कर मेवाड़ में किस स्थान पर बंदी रखा गया? तो वो कुंभलगढ़ दुर्ग में इन्हें बंदी रखा गया उन्नीस सौ उनतालीस में। और कब गैरकानूनी घोषित हुआ? 24 सितंबर 1938 को। श्री भूरेलाल बया को गिरफ्तार कर कहाँ नजरबंद किया गया? तो इनको सराड़ा किला में किया गया। माणिक्यलाल वर्मा को तो उन्नीस सौ उनतालीस में कुंभलगढ़ दुर्ग में और भूरेलाल बया को सराड़ा किला में। मेवाड़ का वर्तमान शासक के लेखक कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा ने सामंती शासन के अत्याचारों व जनता की दशा का वर्णन इसमें किया। मेवाड़ का वर्तमान शासन माणिक्यलाल वर्मा। तो ये हमने rajasthan GK के क्वेश्चन डिस्कस किए। रोजाना हम rajasthan GK के क्वेश्चन इस चैनल पर डिस्कस करते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करोगे तो ही सपोर्ट होगा, नंबर दिखेगा और आपको भी अच्छा लगेगा।